जै बोले ना दस्तों 9 बच के 34 मिट हो गई 934 एम और मार्केट ऊपर की तरफ ही जा रहा है तो सबसे पहले हम डिस्क्लेमर सेक्षेन देख लेते हैं इसको पढ़ना अनिवारी है मेंडेटरी है अब मैं अपना एक एक्स्क्लूजिव देने वाला हूं तो सबसे बिला आप इ करेक्टरी का मुझे ऐसा लगता है क्योंकि कल एक हेमर बना था लास्ट के कुछ सवादो घंटे की केंडल में मैंने दिखाया था और रिलाइंस भी मुझे लग रहा एक त्यारी कर रहा बड़ी तेजी की एक बार रिलाइंस अब मुझे इमीडियेट ली एक बार यहां तक पहुंचता हुआ दिख रहा है दो अजार पचास तक इमीडियेटली आने की ताकत रखता है इमीडियेटली तो आज बड़ी तेजी के साथ रिलाइंस भाग रहा है तो मार्केट को थोड़ा देर समाल के रखेगा आज यह दोजार एक पे आ गया है कल की क्लोजिंग 1979 की है और 2006 का ही बना चुका है तो आज 2040 तक मैं रिलाइंस को आज ही जा सकता है या कल तक जा सकता है 2047 तक रिलाइंस ठीक है इसको बाई ओन डिप्स वाला मामला है यह एक स्टॉक और चलेगा बीपी सील आज चलेगा और दूसर चलेगा आयो सी ओन जी सी भी चलेगा यह आप ओयल से रिलेटिट क्योंकि क्रूड आप काफी दिन के बाद करक कर रहा लेकिन इन्हों ने रैली नहीं कि थी अब यह करेंगे अब मार्केट की बाद शॉट में मत जाईए जब तक कि निटी पंद्रा एक सो साथ के आसपास नहीं आ जाए स्पोर्ट में वहां पर भी आपको शॉट पर जाना है तो 197 का स्ट्रिक्स टॉपलोस डाल दीजिए एक सो साथ के पास आज शॉट करोगे भी तो भी लेकिन मैं शॉट के फिवर में नहीं रोंगा मैं शॉट करूँग की को आज दो बज के अथारा मिनट के बात दो बज के 8 regardless पर 2.18 पर वहांसे मुझे मार्केट मंदा लग रहे आज दो बच के अठारा से लेके साड़े तीन बजे तक मुझे मार्केट में डाउंसाइड लग रही है तब तक मुझे कोई बड़ी डाउंसाइड आज नहीं लग रही है आज सुबह की ओपनिंग वगरा देखने के बाद में यह डिसिजियन लिया हूं फर्मली लेकिन फिर तब ही जाके एक शॉट लिजा बहुत छोटा से स्टॉप लोग सके है वन नैंटी एट का एक सो साट आये तो शोट करना जिसको शॉट करने के मुझे नहीं आई इच्छा मैं बता दियो ठीक है और मेरा स्टॉप इंडस्टी इंडस्ट आवर भी आज चलना चाहिए सुब आपको अभी बता है देखे 2009 हो गया बात करते करते आपके सामने बढ़ गया है ठीक है तो रेलाइंस में तेजी और मार्केट को भी खीज डाले मार्केट भी खीज दिया देखिए मैंने बोला आपको तो जो चाल दिखाई देदी मुझे सुबहें खुलते ही समझ में आग करते हैं करते हैं